कल लास्ट टाइम हमने जो पढ़ा है, दो तीन टॉपिक हमने किए हैं इसमें। एक तो हमने शब्द पढ़ा है फॉर्मल एजुकेशन, नॉन फॉर्मल और इनफॉर्मल। एक मोटे तौर पर आइडिया लगाएं तो फॉर्मल होता है रेगुलर क्लासेस के रूप में, रेगुलर, ठीक है, डिग्री कॉलेज, डिग्री आदि के रूप में। नॉन फॉर्मल डिस्टेंस एजुकेशन को हम कह सकते हैं कि एजुकेशन तो मिल रही है, किताबों से मिल रही है, टीचर ही हमें पढ़ा रहा है, बट डिस्टेंस एजुकेशन के रूप में हमें जाना नहीं है, हमें जस्ट एग्जाम दिया और बात खत्म। इनफॉर्मल जो हमारे चलते फिरते हो जाती है, चलते फिरते, ठीक है, जैसे अभी कुछ बच्चों ने एग्जाम दिया, ठीक है, तो वो अपनी रिस्पॉन्स शीट देखेंगे तो उनको पता चलेगा कि मेरे इतने सारे क्वेश्चन गलत है, तो अगली बार मुझे ध्यान रखना है। सीख गया, अपनी रिस्पॉन्स शीट देख करके ही सीख गया, ठीक है, लर्न करके कुछ ना कुछ आपको एजुकेशन मिल गई ना कि आपको ऐसी एक्टिविटीज करनी है और ऐसी नहीं करनी है, ठीक है, वो इनफॉर्मल। ये शब्द हमने जाने। इसके अलावा हमने राजनीतिक दृष्टिकोण से एजुकेशन की बात की, ऑथोरिटेरियन, अथॉरिटी, डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी के लेवल में, और लेजिस्फेयर, ठीक है, ओके, ये तीन शब्द हमने देखे। अथॉरिटी की बात करें तो हम सुप्रीम है, जहां पर कौन सुप्रीम रहेगा, डेफिनेटली टीचर। टीचर ने जो कहा, ये कहां पर लागू हो सकता है, स्मॉल क्लासेस में, स्मॉल क्लासेस। और स्मॉल क्लासेस का मतलब हम जस्ट एग्जाम्पल के तौर पर है, हमारे दिमाग में फिट हो जाए इसलिए मैं बता रहा हूं। स्मॉल क्लासेस मतलब नर्सरी, यूकेजी, एलकेजी। परंतु वो बच्चा जो 40-50 साल का है, जिसने आज तक जो स्कूल में नहीं गया, और उसको भी मान, या हमारी बात कर लीजिए, हम हिंदी भाषी हैं या इंग्लिश भाषा बोलते हैं, हमें चाइनीज सीखनी है, तो चाइनीज के जो स्वर है, व्यंजन जो भी होंगे, वो हमें एज इट इज रटने ही होंगे, चाहे हमारी एज कितनी भी बड़ी है, है ना। तो बिगिनिंग जब होगी किसी भी टॉपिक की बिगिनिंग, ठीक है, बिगिनिंग जो होती है वो अथॉरिटेरियन लेवल से ही होती है हमेशा, जिसमें एमएलटी मेमोरी को करवाया जाता है, कंक्रीट रटवाया जाता है आपको टॉपिक्स को, है ना, कंठस्थ करवाने की कोशिश होती है। डेमोक्रेसी की बात करें तो इसमें क्या होता है, लोकतांत्रिक व्यवहार होता है, दोनों मिलकर के करते होते हैं, ठीक है, यानी कि टीचर भी एक्टिव है और स्टूडेंट भी है। अब स्टूडेंट के कुछ क्वेश्चन जागते हैं तो वो टीचर से साथ साथ पूछता है कि सर मुझे ये बताओ, इसका आंसर दो, उसका आंसर दो, ऐसे पूछता है वो डेमोक्रेसी में, ठीक है, दोनों सेंटर, और टीचर फिर उसका उत्तर देता है उसी अनुसार, दोनों बराबर के हकदार हो गए, सेंटर्ड हो गए। इसमें आपकी अंडरस्टैंडिंग पर फोकस किया जाता है, किस पर, अंडरस्टैंडिंग पर, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया, ULT, understanding level of teaching, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग। और यहीं पर इंटरेक्शन होगा, मतलब वार्तालाप अच्छी होगी टीचर स्टूडेंट के बीच में, ठीक है, स्टार्टिंग इंटरेक्शन, है ना, दोनों आपस में वार्ता, वार्तालाप करेंगे, बढ़िया से डिस्कशन करेंगे, इस फॉर्म डिस्कशन टाइप में कह सकते हैं, इंटरेक्शन कह सकते हैं, ऐसी वार्तालाप होगी। लेजेस फेयर में हायर लेवल है, हाईएस्ट लेवल है ये सबसे ज्यादा। इसमें टीचर जस्ट एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगा बच्चे के लिए, ठीक है, ऐसे समझ लो। हालांकि वो केवल प्रॉब्लम क्रिएट करना टीचर का काम नहीं है, टीचर बच्चे को ऐसा बनाना चाहता है कि मेरे बाद में कौन बनेगा टीचर, तो भाई तुम बनोगे तो तुम्हारे अंदर वो एबिलिटीज होनी चाहिए, जैसे मैंने तुम्हें संभाला है वैसे तुम नई सिचुएशन में हर बच्चे को संभाल सको, ऐसा मुझे बनाना है आपको, है ना, स्टूडेंट को। तो स्टूडेंट का नॉलेज जितना उसने रटा था, जितना उसने समझा है, सबका वो प्रयोग कर सके, कंबाइन, इंटीग्रेट, यूज कर सके, यानी यूज करना बताते हैं हम प्रॉब्लम का डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में, नई नई सिचुएशन में, ठीक है। ओके, हमने खाना बनाना सीख लिया है, ओके ठीक है। बचपन में माँ ने अपने, है ना, बच्चे को जो है खाना बनाना सिखाया अथॉरिटी के रूप में कि बेटा ऐसे ही बनाना है, इसी तरीके से बनाना है, इतनी ही नमक डालना है, इतना ही हल्दी डालना है। डेमोक्रेसी में फिर माँ बेटे के बीच में संवाद हो सकता है कि म-, मैं अगर इसमें ये वाली चीज डाल दूंगी तो क्या होगा, है ना, चीनी में अगर मैं द-, अ, जो चाय बना रहे हैं, चाय में दूध की बजाय मैं अगर दही डाल दूं तो क्या होगा, लस्सी डाल दूं तो क्या होगा, है ना, अंडरस्टैंडिंग बनेगी। लेजेस में क्या होगा, एक दिन उसके घर में मेहमान आएगा और उसके घर में बहुत ही कम, है ना, आटा नहीं होगा, चावल भी नहीं होगा, तो क्या बनाया जाएगा फिर, है ना, तो वो ढूंढेगी अपने घर में महिला कुछ ना कुछ न्यू, कोई भी। अब उसकी माताजी उसके साथ नहीं है, अकेली वो मैंने, उसके घर में कोई गेस्ट आए, घर में आटा नहीं है, चावल नहीं है, ठीक है, गेहूं नहीं है, तो अब क्या बनाएंगे, तो सर दाल से कुछ बनाया जाता है, ठीक है, या कुछ और इधर उधर से, है ना, उधार ले आएंगे, या एडजस्टमेंट जो होगी, न्यू प्रॉब्लम, नई प्रॉब्लम आई है जो उसने कभी सीखी नहीं, कभी रट्टा नहीं लगाया, कभी अंडरस्टैंड नहीं की, बट आज उन सारी चीज सीखी हुई को इंटीग्रेट करके वो यूज करेगी अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए। समझ गए? यही अंतर है। लेजेस फेयर हायर स्टेट है एजुकेशन की, इसलिए यहां पर सबसे ज्यादा सोच विचार होता है, थॉटफुल, हाईली थॉटफुल, क्योंकि वो लेडीज सोचेगी कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इस तरीके की बातें होंगी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं फिर नेक्स्ट, हमारा जो टॉपिक हमने कल किया है वो सारी बातें मैंने रिवाइज कर दी हैं। अब मैं जस्ट आगे लेकर के चलता हूं आपको जो आज हमें करना है, ठीक है। कल नेचर ऑफ टीचिंग भी देखे थे हमने, डिफरेंट लेवल होते हैं, डायनेमिक एनवायरनमेंट होता है, education, learning, instruction, training, intellectual activity है, साइंस और आर्ट दोनों के रूप में कंटिन्यूस चलती होती है, इंटरेक्टिव है और ट्राइपोलर प्रोसेस बोलते हैं, बाइपोलर भी बोला है किसी ने, ठीक है। अब जो हमने कल बात की थी education, learning, instruction and training, ठीक है, टीचिंग इसके साथ इसके मिलती जुलती है, टीचिंग यही नहीं है इतना ही, टीचिंग इनसे मिलती जुलती है। एजुकेशन में क्या आता है कि ये व्यक्ति एजुकेट है, एक वर्ड यूज करते हैं ना, एडुकेट और लिटरेट, लिटरेट। हम अनएडुकेटेड, ठीक है, भी एजुकेशन नहीं है, इलिटरेट और लिटरेट दोनों अलग अलग वर्ड है ना। इलिटरेट क्या अर्थ निकालते हैं? जिसको अक्षर विद्या है, अक्षर से संबंधित है वो लिटरेसी या इलिटरेट है ना, ऐसे वर्ड यूज करते हैं। अक्षर विद्या मतलब हिंदी के जिसको अनार आदि पढ़ने आते हैं, ठीक है, अक्षर ज्ञान है, लिटरेट है, यही कहेंगे, साक्षर बोलते हैं उसको, एजुकेटेड नहीं, ठीक है, शिक्षित नहीं बोलते उसको। शिक्षित समथिंग एल्स है जिसमें आप अपनी पीढ़ियों से चलती आ रही परंपराओं को सीखते हैं, है ना, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक आपके जो है विचार, संवाद आदि प्रवाहित होते हैं, वो होती है एजुकेशन, ठीक है, एक पीढ़ी दर पीढ़ी प्रवाहित होती है। एजुकेशन जरूरी नहीं कि आपकी पीढ़ी में आपके दादाजी, लिटरेसी जरूरी नहीं कि आपके दादाजी उस स्कूल में गए थे या नहीं गए थे, बट आपको वो अक्षर विद्या है। बट एजुकेशन आपको आपके दादाजी से मिल सकती है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में मिल सकती है। लिटरेसी जरूरी नहीं कि आपको मिले, है ना, अक्षर जरूरी नहीं कि मिले। हो सकता है हमारे माता पिता बिल्कुल अनपढ़ थे और हम पढ़ गए, हमारे माता पिता से तो हमारे पास नहीं आई, ठीक है। तो एजुकेशन और जो आ, हमारी टीचिंग है, बोथ में डिफरेंस है। तो एजुकेशन में क्या होता है, सेल्फ लर्निंग होती है। जैसे हमारे घर में हमारा छोटा बच्चा होगा, ठीक है, हम दादी नानी बनेंगे या है ना माँ बाप बनेंगे, तो हमारे जो छोटे बच्चे होते हैं वो लगभग वैसी एक्टिविटी करते हैं जैसे हम करते जा रहे हैं, ठीक है, वैसे वैसे वो बड़े होते हैं, सेम वैसे वैसे इमोशन जागते हैं, ठीक है। दू, दूसरे के घर में या दूसरे के रिलीजन आदि के वैसी चीजें फॉलो नहीं करते, जो हमारे हैं वही फॉलो किए जा रहे हैं, वो सेल्फ लर्निंग होती है इसमें, ठीक है, व्यक्ति अपने आप नॉलेज पास होती है, स्किल होती है, और habits are transfer from one generation to another. एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक नॉलेज, स्किल और हैबिट, ये सारी चीजें ट्रांसफर होती है। सेल्फ लर्निंग होती है। बच्चा जरूरी नहीं कि उसको धक्के से सिखाया जाएगा, वो अपने आप सीखता जाता है। जैसे किसी के घर में मान लीजिए शाकाहार केवल किया जाता है, तो बच्चा अपने आप बिना कोई दिक्कत के शाकाहार करना सीखता है, और उसके घर में अगर मांसाहार से नफरत की जाती है तो वो मांसाहार से नफरत करना सीख जाता है, ठीक है, ओके। अदरवाइज हो सकता है वो खाना भी शुरू कर सकता है, ये भी बात है, ऐसा नहीं कि वो डिट्टो कॉपी करेगा, चेंजेस भी आते हैं, ठीक है। तो एजुकेशन का मतलब क्या है कि जो आपको एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होती है। ट्रेनिंग क्या होता है? ओके, ट्रेनिंग और टीचिंग, टीचिंग और ट्रेनिंग। हम कोई जॉब ज्वाइन करते हैं, जॉब, ठीक है, आपको मान लीजिए आज आईएएस का एग्जाम क्लियर हो गया, तो आपको क्या कहा जाता है कि आपकी सिक्स मंथ या वन ईयर की ट्रेनिंग है, तो आपको उस आईएएस वाली जॉब को आप सक्सेसफुली कर पाए इसलिए आपको ट्रेन किया जाता है, यानी ये जॉब ओरिएंटेड होती है, जॉब ओरिएंटेड, ठीक है, जॉब ओरिएंटेड होती है, या ये कहते हैं वर्क ओरिएंटेड, कि किसी वर्क को करना और किसी काम को कुशलतापूर्वक करना, तो यानी स्किल ओरिएंटेड कह सकते हैं, स्किल, स्किल ओरिएंटेड। अभी क्या मैं आपको ट्रेनिंग दे रहा हूं डॉक्टर अर्चना मैम, या मैं टीचिंग कर रहा हूं? सर ट्रेनिंग तो नहीं दे रहा, क्योंकि मैं ना तो आपको योग है ना कि कल को योग करेंगे आप, है ना, मैं वो सिखाने का प्रैक्टिकली स्किल नहीं कर रहा। आपकी जॉब लगेगी ही लगेगी ऐसा नहीं है। मैं जस्ट आपको थ्योरी सब्जेक्ट के बारे में टीच कर रहा हूं, इंस्ट्रक्शन, जिसको हम इंस्ट्रक्शन के रूप में बोलते हैं, टीचिंग। टीचिंग ब्रॉड टर्म है, ब्रॉड टर्म है। इसके अंतर्गत आप केवल और केवल शब्द पढ़ा सकते हैं, शब्द वर्ड टू वर्ड दे सकते हैं, यानी थ्योरी पार्ट, ठीक है। और टीचिंग में आप चाहें तो जैसे योगा टीचर हमें करवाते होते हैं इंस्ट्रक्टर के रूप में, तो ट्रेनिंग भी दी जाती होती है। जब हमें आईएएस की ट्रेनिंग दी जाएगी छह सही महीने साल के लिए, तो हम क्या कहें, ट्रेंड हो रहे हैं, ठीक है। हमें कोई पढ़ा रहा है, करवा रहा है कोई चीजें, कुछ कुछ बता रहा है कि ऐसे ऐसे आपको बिहेव करना है, ट्रेन कर रहे हैं। तो ट्रेनिंग जो है हमारी प्रैक्टिकल पार्ट होता है, टीचिंग का प्रैक्टिकल पार्ट जो है वो हमारा ट्रेनिंग में काउंट होता है, और थ्योरी पार्ट है वो हमारा टीचिंग में रह जाता होता है, ठीक है। समझ में आ गई बात? तो अब मैं इसको थोड़ा सा और क्लियरफाई करूं कि टीचिंग एक चीज है, अम्ब्रेला टर्म है, टीचिंग अम्ब्रेला टर्म है, इसके दो पार्ट है, इसी में क्या आता है, थ्योरी पार्ट आता है, इसी में ही प्रैक्टिकल पार्ट आता है। जो प्रैक्टिकल पार्ट है उसको अगर स्किल ओरिएंटेड है, जॉब ओरिएंटेड है, तो उसको हम क्या नाम दे देते हैं sir, training. Doctor Sakshi Kataria ma'am, शब्द क्लियर हुआ ट्रेनिंग एंड टीचिंग में? यानी टीचिंग का, टीचिंग का पार्ट है ट्रेनिंग, ठीक है, ट्रेनिंग का पार्ट टीचिंग नहीं है, ये ध्यान रखना। ट्रेनिंग का पार्ट टीचिंग नहीं है, बट टीचिंग का पार्ट ट्रेनिंग है, ये ध्यान रखना। ओके सर, तो क्या लिखा गया, the main purpose of imparting training is to equip candidate with specific और जॉब रिलेटेड और टेक्निकल स्किल्स, कि आपको काम आदि करना आ जाए, टेक्निकल स्किल आदि पैदा करना, जॉब ओरिएंटेड, ठीक है। Teaching is assumed to be a wider concept than training. Teaching जो है आपकी ट्रेनिंग से बड़ा टर्म है, ट्रेनिंग है ना छोटी टर्म है, ट्रेनिंग हिस्सा है टीचिंग का। While teaching deals mainly with theoretical aspects, teaching जो है मेनली थ्योरी में आती होती है और ट्रेनिंग मेनली प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में आती होती है, है ना, ठीक है। जो थ्योरी है उसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट जो होते हैं वो हमारी ट्रेनिंग कहलाती होती है, ठीक है। जैसे जब आप ये कहते हैं वाई टी टी सी, ऐसा कहते हैं ना वाई टी टी सी, ये शब्द सुना होगा अर्चना मैम, इसका मतलब क्या है, योगा टीचर ट्रेनिंग कोर्स। तो उसमें आपका फोकस क्या, हठप्रदीपिका रटवाने पर या Yoga sutra रटवाने पर होता है क्या? नहीं सर, उसमें केवल आपके शरीर को ना मजबूत बनाने पर क्या होता है, मतलब आसन वगैरह कर सके आप, उस पर फोकस होता है टीटीसी ट्रेनिंग। NET JRF, इसमें आप टीचिंग है, है ना, नेशनल एलिजिबिलिटी, ठीक है, ये जो, अ, अपना NET JRF का जो एग्जाम है वो टीचिंग के लिए, जिसमें आप टीचर बनेंगे आदि, तो उसमें आपका क्या है, थ्योरी पार्ट है, उसमें आसन आदि सारे दे रखे, बट आपको करवा के कोई नहीं पूछता कि करवा करके दिखाओ, ऐसा होता है क्या एग्जाम में? कोई नहीं होता, ठीक है। तो इस तरीके से टीचिंग और ट्रेनिंग में ये मेजर अंतर है।
ओके, अब एजुकेशन और ट्रेनिंग में अंतर देखते हैं। एजुकेशन क्या हुई, ब्रॉड एक जनरल टर्म है सभी चीजों के लिए, कुछ भी चीजें जो सीखते हैं। ट्रेनिंग उसके मुकाबले, एजुकेशन के मुकाबले बहुत छोटा शब्द है, ठीक है। एजुकेशन जीवन भर चलती है, लॉन्ग ड्यूरेशन के चलती है। ट्रेनिंग कितने टाइम की होती है, कितने टाइम की सुनी आपने मैक्सिमम ट्रेनिंग कि जी मैं छह महीने की ट्रेनिंग पर गया, ठीक है। कोई टीचर था तो बीच में जॉब में जाता था ना, कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय या ट्रेनिंग दी जाती है उनको, या एक साल की या वन मंथ की या ऐसा ट्रेनिंग थोड़े टाइम की होती होती है, शॉर्ट टर्म। एजुकेशन जन्म से लगते हैं हम और लास्ट सांस तक हम अपने कल्चर आदि के बारे में, इतिहास के बारे में कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। हम आज लगभग ट्वेंटी थर्टी ईयर्स के हो गए हैं, फिर भी हम कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, एजुकेशन ले रहे हैं अपने घर वालों से, कुछ नई नई सिचुएशन में सीख रहे हैं, ट्रेनिंग नहीं ले रहे हैं उनसे, सीख रहे हैं, एजुकेट हो रहे हैं, ठीक है। एजुकेशन हमेशा सेल्फ लर्निंग बोले तो पर्सन, व्यक्ति को लेकर के होती है। ट्रेनिंग जॉब ओरिएंटेड या वर्क ओरिएंटेड या स्किल ओरिएंटेड होती है, ठीक है। ये दो तीन शब्द होते हैं, जॉब या कोई वर्क आदि या स्किल ओरिएंटेड, स्किल, ठीक है, ओरिएंटेड होती है। इसमें आप परफॉर्मेंस एनहेंस करने के लिए भी कर सकते हैं। जैसे कोई टीचर है, ठीक है, न, अ, आज से बीस साल पहले सपोज करो टीचर थे, गवर्नमेंट टीचर, तो एकदम से कंप्यूटर आया तो टीचर्स को क्या कहा गया कि आप लोग है ना अपनी क्लासेस में क्या लेके आइए, कंप्यूटर आदि को इंक्लूड करिए। तो उनको कंप्यूटर सिखाने के लिए वन वीक या टू वीक या वन ईयर की ट्रेनिंग अलग से दी गई, तो परफॉर्मेंस ताकि उनकी बढ़ जाए, है ना, डिजिटल जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको यूज करने आ जाए उसके लिए। एजुकेशन जो होती है वो जीवन भर चलती है, तो जरूरी नहीं कि एक ही दिन में उसका रिजल्ट आता है, हो सकता है उसका छह महीनों में रिजल्ट आए, एक साल में या दस साल में या बीस साल में रिजल्ट आए। जैसे हमारे माता पिता हमें है ना पढ़ाया, स्कूल भेजा, खाना खिलाया, सब कुछ किया। कभी कभी हमें लगता था जब हम छोटे थे दस बारह साल के, तो ये माता पिता हमारे साथ क्यों कर रहे हैं, ये तो गलत बात है। अब हम जब बड़े हो गए तो हमें समझ में आता कि वही बात सही थी। अब हम सेम वो चीज अपने छोटे बच्चों के साथ में, छोटे जितने भी हैं, या हम अपने ऊपर अप्लाई करते हैं कि हाँ उन्होंने जो कहा था वो सही था। तो एजुकेशन का जो रिजल्ट है वो तुरंत नहीं आता, वो डिले होता है, थोड़ा लेट आ सकता है, या उसका रिजल्ट साफ-साफ दिखाई भी नहीं देता है, ठीक है, इन एपेरेंट रिजल्ट्स, ठीक है, क्लियर, क्योंकि इसमें स्पेशली फोकस नहीं किया जाता। ट्रेनिंग का रिजल्ट क्विक तुरंत आता है, आप, आपको ट्रेन किया जा रहा है, आपको छह महीने एक साल, तो आपको तुरंत उसी पर फोकस रहता है आपका, तो क्विक रिजल्ट आता है और स्पष्ट आपके परिणाम देखने को मिलते हैं, या तो आप ट्रेंड हो गए या नहीं हुए, ठीक है, ऐसे ये मेजर अंतर हो गया। यही आपके छोटे-छोटे पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टिकोण से। ओके, फिर आता है इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन क्या है? देखो इंस्ट्रक्शन है ना एवरीथिंग, जितना मैंने अभी तक बात की है, एवरीथिंग, ठीक है, इज इंस्ट्रक्शन। आप अपनी बुक में पढ़ते हैं, बुक में छोटे होते थे हम तो एक ऐसे फिंगर लाइक एक ऐसे हाथ लगा होता था ऐसे, ठीक है, मेन पॉइंट के आगे, ठीक है, कि इसको पढ़े नोट मेन पॉइंट के लिए, ऐसा होता था ना, ठीक है, हिंदी या इंग्लिश में, या डॉट बुलेट मार्क लगे होते हैं छोटे छोटे ऐसे बुलेट मार्क लगे होते हैं, या वन टू थ्री लगे होते हैं। तो वो क्या है, ये रिटर्न में इंस्ट्रक्शन है, या उनके आगे कोई चीज लिखी हुई है कि योग है कर्मसु कौशलम, योग है कर्मसु कौशलम, ये क्या है? इंस्ट्रक्शन है, ये रिटर्न में है, रिटर्न में मैं बोल के बता रहा हूं वो ओरल है, ठीक है, ओरल या रिटर्न। इंस्ट्रक्शन आपके कैसे होते हैं? अब मैं एक्चुअल में तो क्या कर रहा हूं, आपको टीच कर रहा हूं, तो टीच कर रहा हूं तो टीचिंग में टीचिंग कर रहा हूं तब मैं आपको बोल के कुछ बता रहा हूं, ठीक है। तो क्या कर रहा हूं, ये इंस्ट्रक्शन दे रहा हूं आपको। इंस्ट्रक्शन का मतलब इतना ही नहीं है कि आप लेफ्ट जाओ या राइट जाओ, इतना ही नहीं है। इंस्ट्रक्शन का मतलब वो हर चीज जो मैं टीचिंग के दौरान कर रहा हूं, चाहे मैं मेरा पेन चला रहा हूं इस साइड में, है ना, आपको लिख करके बता रहा हूं, या आपको, अ, इशारों से बता रहा हूं, या ऊपर नीचे आवाज करके बता रहा हूं, जो आपको समझा रहा हूं, तो वो हर चीज इंस्ट्रक्शन के रूप में इंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो जो भी टीचर कंटेंट देगा टीचिंग के दौरान, देखो अब फिर से बात आ गई टीचिंग, टीचिंग हो रही है तो मैं बिना इंस्ट्रक्शन के टीच कर पाऊंगा क्या? नहीं सर, बिना बोले मैं टीच नहीं कर सकता, या बिना लिखे टीच नहीं कर सकता। अगर बोल नहीं सकता तो लिखना पड़ेगा, लिख नहीं सकता तो कोई गेस्चर पोस्चर का यूज करना पड़ेगा अगर आपके सामने फिजिकली हूं तो मैं, ठीक है। कुछ ना कुछ आपको डिलीवरी कंटेंट आप तक पहुंच जाए मेरा, इसके लिए मुझे कुछ ना कुछ तो आपको सामग्री देनी पड़ेगी, ओरल या रिटर्न में, कुछ ना कुछ। और वो जो कंटेंट है जिससे आप समझ गए वही क्या है मेरा इंस्ट्रक्शंस, ठीक है, निर्देश, दिशा निर्देश, delivery of content by teacher, ठीक है। ये टीचिंग का पार्ट है। टीचिंग क्या बिना इंस्ट्रक्शन के होती हुई मालूम हो रही है? अगर मैं नया बोलूं, नया लिखूं स्क्रीन पर, आपके सामने बस ऐसे ही चलते जाए, है ना, और ब्लैक स्क्रीन चले, लिखा हुआ भी ना हो स्क्रीन पर, तो क्या टीचिंग पॉसिबल होगी? Sakshi Kataria ma'am, no, never. तो टीचिंग करने के लिए instruction very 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 important, ठीक है, part of teaching. Instruction can include both teaching and classroom management. Instructions में आपके टीचिंग भी हो सकती है, टीचिंग तो होती होती है, और क्लासरूम के अंदर मैनेजमेंट कैसा करना है, जैसे टीचिंग करते करते आप बच्चों को शांत करवा रहे हैं या बच्चों को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, आगे बैठो पीछे बैठो, है ना, ये ड्रेस पहनना ये नहीं पहनना, शांत रहो, ये सारे मैनेजमेंट के साथ में सारी चीजें आती है इंस्ट्रक्शन में, हर चीज आती है, टीचिंग भी और क्लासरूम मैनेजमेंट भी। जब इंस्ट्रक्शन जो होता है तो इंस्ट्रक्शन जब दिया जा रहा है, इंस्ट्रक्शन जब दिए जाएंगे, इंस्ट्रक्शन जब दिया जाए, कौन दे रहा है? टीचर दे रहा है। तो टीचर जब इंस्ट्रक्शन देता है तब टीचर और स्टूडेंट के बीच में बात नहीं होती है। जब टीचर बोल रहा है तब नहीं होती है। टीचर ने अपने इंस्ट्रक्शन पूरे कर दिए, उसके बाद में अगर स्टूडेंट कोई क्वेश्चन करता है तब इंटरेक्शन हो सकता है, अदरवाइज जब तक दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं, ठीक है, कंटेंट आदि के बारे में बताया जा रहा है, तब तक नो इंटरेक्शन। तो इंस्ट्रक्शन जब तक हो गया तब तक no interaction between teacher and student, ठीक है, टीचर और स्टूडेंट के बीच में इंस्ट्रक्शन देते टाइम कोई इंटरेक्शन नहीं होता है, कोई वार्तालाप आदि नहीं होती है। ओके, आगे आता है इंडोक्ट्रिनेशन। इंडोक्ट्रिनेशन, ओके, हम में से कितने व्यक्ति हैं जो मरना चाहते हैं, मृत्यु चाहते हैं क्या? हम में से कोई एक आधा डिप्रेशन में होगा वो अलग बात है, जनरली हम नहीं चाहते हैं। परंतु है ना, आपको ये कहा जाए कि धर्म को खतरा है, देश को खतरा है और एक्स वाई जेड लोग हमें मारना चाहते हैं, तो अपने अपने है ना हाथों पैरों पर बॉम्ब बांध लो, ठीक है, और अपने देश के लिए, अपने धर्म के लिए, अपने समाज के लिए, है ना, उन एक्स वाई जेड लोगों को जो भी है, जो भी हमारे विरोधी है उनको मार दो कहते हैं, ठीक है, जाकर के खुद भी तुम शहीद हो जाओ, तुम्हें कुछ है ना भगवान बड़ी चीज देंगे और मर जाओ। कोई व्यक्ति मरना नहीं चाहता, परंतु हमने उसके दिमाग में इस तरीके से फीलिंग की, इस तरीके से उसको बताई कुछ चीजें जिससे वो मोटिवेट हो गया मरने के लिए, ठीक है। कोई मरना नहीं चाहता, देखो ध्यान से, ठीक है, समझ रहे हो। तो इस तरीके से धीरे धीरे हमारे दिमाग में बहुत सारी चीजें फिल की जाती है, केवल मरना नहीं, बहुत सारी चीजें। जैसे हमारे दादा नाना, दादा दादा परदादा की बात करें, कपड़े क्या पहनते थे? 99% आज भी देखेंगे अगर दादा परदादा आपके जिंदा होंगे, ठीक है, जिन्होंने ये स्कूली शिक्षण नहीं हासिल किया होगा, उनके व्हाइट कुर्ता पजामा ही होगा, व्हाइट सफेद कुर्ता पजामा होगा, कुर्ता पजामा मिलेगा या धोती कुर्ता मिलेगा, ऐसा सफेद कलर का, दूसरा कलर नहीं मिलेगा आपको। आप लोग इससे सहमत है क्या लक्ष्मी पटेल मैम, है ना? ऐसा बड़े बुजुर्ग अगर जो शहरों में रहते तो फिर वो दो तीन पीढ़ी पीछे जाना, व्हाइट कुर्ता पजामा ही मिलेगा उनको, ठीक है, या धोती कुर्ता मिलेगा, नो अदर कलर, ठीक है, स्पेशली मेल्स में। बट धीरे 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 उनके बच्चे हुए, उनको समाज ने या आसपास में जो अदर वर्ग के लोग आए उनके पास में, ठीक है, जैसे अंग्रेज आए, डच आए, अलग अलग आए, वो अलग अलग कपड़ों का यूज करते थे, लेदर आदि अलग अलग रंगों का। तो हालांकि वो पीढ़ी अलग थी, ठीक है, अपना हम अपनी बात, हम कपड़े पहने, हम तीज त्योहार मनाएंगे तो अपने दादा परदादा जो कहते हैं वही वाले तीज त्योहार मनाएंगे ना, कोई और थोड़ी मनाएंगे। बट धीरे धीरे हमने कलर वाले कपड़े पहनने शुरू कर दिए, पहले धोती पहनते थे, फिर हमने थोड़ा पजामा पहनना शुरू कर दिया, फिर टाइट जीन्स पर आई और फिर है ना बहुत ज्यादा टाइट कपड़े करते गए धीरे धीरे। तो ये क्या हमें एजुकेशन दी है? एजुकेशन आप कह सकते हैं, नो डाउट, टीचिंग भी कही जा सकती है, बट ये उनसे भी बहुत ऊपर की चीज है जिसमें हमारा पूरा दिमाग ही चेंज कर दिया। हम अपने दादा परदादा की बात ना मान के, हमें अपने ट्रेडिशन आदि को ना मान करके हम एक तरह से सिद्धांत ही बदल गए हमारे, थ्योरी ही बदल गई हमारी, ठीक है। इंडोक्ट्रिनेशन, ठीक है, सिद्धांत आरोपित करना। हमें जैसे सपोज करो कोई व्यक्ति है, दिवाली सेलिब्रेट करते थे, ठीक है, और होली सेलिब्रेट करते थे, ओके, सब सेलिब्रेट करते थे। नव वर्ष कब मनाया जाता था? अर्चना कॉस्मिक एनर्जी वाले मैम, नव वर्ष वो कहते थे नव वर्ष की हार्दिक शुभाश, है ना, शुभकामनाएं, ऐसा शुभेच्छा। आप कैसे भेज, कब भेजते होते? साक्षी कटारिया मैम, कुछ है क्या पता आपको?
नहीं पता क्या? चैत्र मास है ना, चैत्र मास की पूर्णिमा, ठीक है, तब से स्टार्ट होता है। ओके सर, तो वहां से स्टार्ट हुआ हमारा चैत्र मास में, यानी कि लगभग मार्च के आसपास। रंजना शर्मा में दादा परदादा इवन की हमारे माता पिता यही जानते हैं, जो स्कूल नहीं गए वो वाले माता पिता, ठीक है, स्कूल चले गए तो फिर वो जनवरी फरवरी जानते हैं, वही जानते थे, उसी अनुसार सारा चलता था हमारा देश का सारा कैलेंडर आदि सब विधि विधान वैसे ही चलता था, वैसे कोई शुभ मुहूर्त या एक्स वाई जेड वैसे ही चलता था। धीरे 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 संतानें आई, उनको एडुकेट किया गया या टीचिंग दी गई, टीचिंग का हायर रूप, और उनको कहा गया ये चैत्र मैत्र तो ये कुछ नहीं होता, सावन भादो कुछ नहीं है, तो मैंने ऐसे करो जनवरी फरवरी पढ़ो, यही सब कुछ है बारह महीने। आज हम चैत्र मास आदि को या तो जानते ही नहीं है, अगर जानते तो उनको ज्यादा इग्नोर करते थे कि उनका कोई महत्व नहीं है, बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं। रेणु अंतिल मैम ऐसा है ना, ठीक है। और हमें यह तक नहीं पता कि सर चैत्र मास क्या एक अप्रैल को ही आता है क्या, इतना भी नहीं पता हमें, एक अप्रैल को नहीं आता है, कोई गारंटी नहीं है, ठीक है, आंगल कैलेंडर के अनुसार एग्जैक्टली नहीं आता कभी रेणु अंतिल मैम, ठीक है, ऐसे ही कुछ मत बोलिए। ओके, अलग तिथि होती है उनकी, वो पूर्णिमा और अमावस्या यानी चंद्रमा पर डिपेंड करता है हमारा नवा वर्ष, ठीक है, कैसे राउंड करेगी, मतलब पूरे नक्षत्र आदि की विधि को जोड़ करके। ये वाला तो एग्जैक्टली 365 डेज अलग, तो हम इसको मानने लगे। ये क्या हुआ है, टीचिंग हमें की गई, हम स्कूल में गए टीचिंग हुई, हमें एजुकेशन मिली, ये कह सकते हैं। उसका भी सबसे बड़ा रूप क्या मिला है, इंडोक्ट्रिनेशन। हमारी बुद्धि को बदल दिया है। हम अपने माता पिता की, हमारे ट्रेडिशन को मानना स्वीकार ही नहीं करते, उनको गलत मान करके हम केवल इसी चीज को सही मानने लग गए, ठीक है, या हमारे माता पिता इसको सही मानने लगे। यही है इंडोक्ट्रिनेशन, कि मत मतांतर को बदल देना, और इसके लिए आपका टीचिंग एजुकेशन का सबसे बड़ा रूप है, ठीक है, आपकी हर चीज को बदलता है। जरूरी नहीं कि आपको मरना ही है लक्ष्मी पटेल मैम, बहुत सारी चीजें बदल देता है। आजकल हम कपड़े क्या पहनते हैं, किसी टाइम पर हमारी दादी नानी थी तो ट्रेडिशन साड़ी का रहा होगा, या अगर राजस्थान वगैरह में जाए तो घाघरा चोली का ऐसा रहा होगा, ठीक है, खुले कपड़े रहे होंगे। धीरे धीरे हमारे कपड़े किस तरीके हो गए, नॉर्मली कभी भी मेकअप आदि हम करते ही नहीं थे, फीमेल मेल फीमेल नहीं करते थे, ठीक, फीमेल भी नहीं करती थी, फीमेल करने लगी। धीरे धीरे हुआ कि मेल्स को भी करना है, ठीक है, मेल्स के लिए अलग क्रीम होती है, फीमेल वाली क्रीम मत लगाओ, तुम लड़की हो क्या, है ना, लड़कों वाली क्रीम लगाओ, है ना, फेयर हैंडसम, ऐसी ऐसी चीजें आ गई। इंडोक्ट्रिनेशन जरूरत नहीं थी, फिर भी हमारे ऊपर सिद्धांत इस तरीके से हमारे दिमाग को बदला गया कि हमें लगने लगा कि ये जरूरत है। सिद्धांत बदलना, यह है इंडोक्ट्रिनेशन। तो इंडोक्ट्रिनेशन टीचिंग का, एजुकेशन का सबसे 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 हायर रूप है, हायर रूप, जिसमें व्यक्ति की मनोदशा आदि सिद्धांत, उसकी थ्योरी आदि सबको बदल देते हैं आप, बट धीरे धीरे, एकदम से नहीं बदला जाता। इंडोक्ट्रिनेशन क्लियर है क्या साक्षी कटारिया मैम? अब मुझे बताओ कि मुझे इंडोक्ट्रिनेशन करना है, इंडोक्ट्रिनेशन, ठीक है, किसी का, किसी के सिद्धांतों को बदलना है। मान लीजिए वो कहता है शाकाहार खाना चाहिए, ठीक है, वो ऐसे शाकाहारी है, मैं उसको बदलना चाहता हूं धीरे धीरे, एक दिन में कहते ही नहीं बदल दूंगा कि मांसाहार खा लो, मैं उसको चाहता हूं कि आप मांसाहार भी सेवन करो, कर, आज ही कर लेगा क्या? नहीं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझे? मुझे एक तो सबसे पहले बुक्स में लाना पड़ेगा, ठीक है, धीरे धीरे बुक्स पढ़ानी पड़ेगी, रेफरेंस देना पड़ेगा। फिर कोई उसको अगर कोई कमजोरी है तो डॉक्टर को पहले बोल देना पड़ेगा कि डॉक्टर साहब मांसाहार रिकमेंड करो इसको, है ना, मांसाहार में भी तो इतने प्रोटीन आदि ये चीजें, ठीक है। तो डॉक्टर भी कहेगा कि अंडा तो खा ही सकते हो एटलीस्ट, है ना, एग तो खा ही सकते हो, एग नहीं तो एक दिन वीकली या हफ्ता के, है ना, इसी दिन ये एक्स वाई जेड चीज खा लो। तो शाकाहार वाला व्यक्ति सभी की बातें सुनी उसने, आसपास में दोस्त लोगों ने भी ये कहा, इवन कि माता पिता ने भी कह दिया बेटा कमजोर है तो खा ही लो, सारी दुनिया खा रही है तो देखो वो इतने इतने, है ना, मांसाहार जो करते कितने ताकतवर है, ऐसे ऐसे करके कर दिया, हो गया। अब इसमें मुझे बताओ, इंडोक्ट्रिनेशन जब मैंने की, सिद्धांत बदले किसी व्यक्ति को, शाकाहार करता था, पीढ़ियों से शाकाहार कर रहा था, जिसको मांसाहार पर हमने ला दिया, तो वो इंडोक्ट्रिनेशन हुआ, ठीक है। इसमें क्या टीचिंग हुई या नहीं हुई है बताओ, बस प्रश्न मेरा ये है, टीचिंग की या नहीं की आपने, यस और नो, टीचिंग हुई या नहीं हुई, क्वेश्चन ये है रेणु अंतिम मैम। डेफिनेटली टीचिंग हुई सर, टीचिंग, टीचिंग का बड़ा रूप है ना, टीचिंग होगी होगी, ठीक है, कुछ हमने उसको पढ़ाया है, कुछ ना कुछ बताया है, और एजुकेशन भी दिया हमने, एडुकेट भी किया उसको, ठीक है। हालांकि वो सही मायने में है या गलत मायने में वो अलग बात है, एजुकेशन गलत या सही नहीं होती है, बस आपकी लर्निंग होती है, नॉलेज फैक्ट्स आप तक पहुंचते हैं, ठीक है, जनरेशन टू जनरेशन जैसे तैसे करके आप तक पहुंचते हैं। ओके, सही गलत का नहीं है यहाँ पर, तो ये भी हुई, और उससे भी ऊपर उसके सिद्धांत बदल दिए, ठीक है, सिद्धांत बदल दिए। जो शाकाहार को सब कुछ मान रहा था, जीवों की हत्या को पाप मान रहा था, आज वो कह रहा है कोई बात नहीं है, सारे शेर भी तो खाता है, ठीक है, हम भी खा सकते हैं, शेर को पाप नहीं लगा तो हमें कौन सा लगेगा, ऐसे सिद्धांत आ गए उसके, ठीक है, सिद्धांत ही बदल गए उसके आज के। ओके, तो ये क्या है, इंडोक्ट्रिनेशन। मतलब indoctrination without teaching is not possible. Teaching तो आपको करनी ही पड़ेगी, बच्चे को बताना तो पड़ेगा, पढ़ाना तो पड़ेगा ही पड़ेगा कुछ ना कुछ, तभी वो उसके सिद्धांत आदि बदलेंगे। वो हो सकता है आप सत्संग में जाकर के बदल जाओ, कोई मांसाहार करता था और उसको हमने शाकाहार करवा दिया, सत्संग में गया कंटिन्यूअसली, सिद्धांत बदल दिए, वहां पर इमोशन जगाए, है ना, चेतना को जगाया ज्यादा, ठीक है, तो वो जीवों को अब सही समझने लग गया, जीवों को मारने से भय लगने लग गया, अहिंसा को खत्म कर मान लिया, हिंसा को खत्म कर दिया, ऐसे बात समझिए। तो ये सर इंडोक्ट्रिनेशन क्या हुआ, सबसे हायर स्टेट ऑफ है टीचिंग, जो बड़े बड़े लोग ही करते होते हैं, जबरदस्त लेवल के, छोटा मोटा हम जैसे लोग नहीं कर सकते। मैं चाहूं तो भी आपके सिद्धांत नहीं बदल सकता, बट कोई एक बहुत बड़ा महापुरुष आए, ठीक है, या कोई भी एक्स वाई जेड किसी भी तरीके का आए, वो पूरी की पूरी ऑडियंस का ही चेंज कर देता है, फिलोसफी चेंज करता है, फिर उसके जैसा वो धर्म अपनाती है ऑडियंस, जो उसकी ऑडियंस होंगी उसकी, है ना, या उसकी जैसी एक्टिविटीज करेंगे, उसके सिद्धांतों को फॉलो करेगी, एक नया दर्शन या एक एक्स वाई जेड चीज बन जाती होती है, ठीक है। तो इंडोक्ट्रिनेशन ध्यान रखना गलत या सही नहीं है, गलत सही नहीं है, बस इसका मतलब यह है कि आप अपने सिद्धांत आदि इस तरह से देते हैं कि लोग जो दूसरी चीज मान रहे थे वो अब आप वाली चीज मानने लग जाते हैं, या जैसा आप चलाते हैं वैसा चलने लग जाते हैं। हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ टीचिंग, ठीक है, सबसे हाईएस्ट है, हर कोई व्यक्ति नहीं कर सकता। The ideas and beliefs are expressed on other, इसमें आइडिया और बिलीफ सिस्टम एक्सप्रेस किया जाता है दूसरे व्यक्तियों पर। Teaching without indoctrination is impossible. Teaching, अभी मैं टीचिंग कर रहा हूं परंतु आपके सिद्धांत नहीं बदले, ना तो मैंने शाकाहारी बनाया आपको, ना मांसाहारी बनाया, और ना ही एक्सचेंज किया, कुछ नहीं किया। टीचिंग तो चल रही है फिर भी। टीचिंग बिना इंडोक्ट्रिनेशन के, बिना सिद्धांत बदले, बिना आपकी सोच बदले की जा सकती है। बट इंडोक्ट्रिनेशन, अगर सोच को बदलना है किसी की, तो टीचिंग के बिना पॉसिबल नहीं है सर। ये दो लाइनें ए एंड आर की है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है सर, ठीक है। स्टेटमेंट, ठीक है, ए एंड आर नहीं तो एज इट इज स्टेटमेंट देता है, पूछ लेता है इंडोक्ट्रिनेशन के बारे में बताओ, इनमें से कौन सी बात सही है और कौन सी गलत है, ऐसे पूछ लेता है, ठीक है, ओके। तो ये बात होगी हमारी इंडोक्ट्रिनेशन की। तो एजुकेशन, इंस्ट्रक्शन आदि इनके अंदर पता चला अंतर अपने को, ठीक है। अब आगे बात करते हैं लेवल ऑफ टीचिंग, इस टॉपिक को हमें आज पढ़ना है, level of teaching. Level of teaching की बात करें तो टीचिंग के लेवल होते हैं, अलग अलग स्तर होते होते हैं टीचिंग के, ठीक है। टीचिंग का मुख्य कार्य क्या पढ़ा है हमने, ये सारी चीजें पढ़ने वाले। टीचिंग का मुख्य कार्य है कि हमारे बिहेवियर में चेंज लाना, में चेंज। और बिहेवियर हमारा कौन कौन सा होता है, हमारा कॉग्निशन लेवल का होता है, कॉग्निटिव, जिसमें हम लर्निंग आदि करते हैं, नॉलेज आदि लेते होते हैं, ठीक है। कोनेटिव होता है जिसमें इमोशंस आ जाते हैं, ठीक है। और साइकोमोटर होता है, साइकोमोटर जिसमें मेरे एक्शन आ जाते हैं, एक्शन। सूर्य नमस्कार आपने सीखा, पहले आपको नहीं करना था, तो अब आपका साइकोमोटर करने का तरीका बदल गया सीखते ही टीचिंग से। पहले आपको कुछ चीजें बयान नहीं करनी आती थी, किसी चीज को देख के डरना है या आपको है ना हंसना है या सीख रोना है आदि। धीरे धीरे, जैसे छोटा बच्चा होता है, किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई, छोटे बच्चे को कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, वो जो एक्टिविटी कर रहा है वही कंटिन्यू कर रहा है, है ना। पास में डेड बॉडी है, छोटे बच्चे को कोई फर्क नहीं पड़ता, सीखा नहीं है। जैसे जैसे वो सीखता है, कॉग्निटिव बिहेवियर में चेंज आता है कि हाँ डेड बॉडी को देख करके मुझे क्या एक्टिविटी करनी है, सीख जाता है। कॉग्निटिव नॉलेज जब आती है तो आप क्वेश्चन का आंसर देना सीख जाते हैं, बिहेवियर में चेंज आ गया। यानी टीचिंग लर्निंग से आपका मेनली क्या होता है, बिहेवियर चेंज होता है, बिहेवियर चेंज, व्यवहार। और व्यवहार उत्तम स्तर का बनता है, उत्तम, उच्चतम, उच्चतम बोल दूं मैं, ठीक है। और उच्चतम का मतलब क्या है, वो हम कॉग्निटिव, कोनेटिव का, साइकोमोटर का जो हायर स्टेट होती है उससे मतलब है इसका हायर स्टेट, ठीक है। कॉग्निशन की हायर स्टेट क्या होती होती है, किसी को पता है क्या? कॉग्निटिव की हायर स्टेट क्या होती होती है? सिंथेसिस होती है, एनालिसिस होती है, इवेल्यूशन, इवेल्यूशन। ये बाद की बातें हैं, हम इस पर चर्चा करेंगे, अभी के लिए बस इतना याद रखिए कि ऐसी चीजें होती है। ओके, तो the main aim of teaching is to bring change in the behaviour of student, student के बिहेवियर में चेंज लाना, ये होता है। इसके लिए टीचिंग के तीन स्तर होते हैं, जिसमें एक होता है मेमोरी लेवल, ठीक है, एक होता है अंडरस्टैंडिंग लेवल, एक होता है रिफ्लेक्टिव लेवल, ये तीन, इन तीनों का हम ऑलरेडी कर चुके हैं किसी अलग रूप में, राजनीतिक दृष्टिकोण जब देखा था, क्या क्या था, ऑटोक्रेसी, ऑटोक्रेसी को क्या बोला था, अथॉरिटी, अथॉरिटेरियन। दूसरा क्या था, डेमोक्रेसी। तीसरा क्या था, लेसेसफेयर। ठीक है, इनके तीनों के नाम किए। पहला था मेमोरी लेवल कि बच्चे को हम मेमोरी में रटवाते होते हैं, मेमोरी फिल करते होते हैं उसकी एन आर से, एबीसी से, 1 2 3 से। डेमोक्रेसी में वो जो चीजें उसने रटी है उनका मतलब उसको बताएंगे कि इसका मतलब क्या है, कैसे यूज करना है, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग देते हैं, ठीक है। उसके बाद में लेजिसफेयर में रिफ्लेक्ट होते हैं, जितना उसने समझा, जितना उसकी मेमोरी में आई चीजें, सबको इंक्लूड करके हम रिफ्लेक्ट करते हैं सारी चीजों को, ठीक है। ये अपना तीनों चीजें होती है, अथॉरिटी, डेमोक्रेसी, लेजिसफेयर, तीनों की तीनों। आशा करता हूं समझ गए होंगे अर्चना मैम, कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है सर, ओके। तो अब ये तीनों चीजें हो गई, memory level teaching, understanding level teaching, reflective level. यहां पर ये चीजें दी, एक डायग्राम बना हुआ है, हायरार्की बनी हुई है, पदानुक्रम। मेमोरी लेवल सबसे नीचे दिखाई दे रहा है आपको, अंडरस्टैंडिंग फिर दूसरे नंबर पर दिखाई दे रहा है, तीसरे नंबर पर रिफ्लेक्टिव लेवल दिखाई दे रहा है। मेमोरी लेवल में जब हमें बच्चे को कुछ रटवाना है तो क्या हम उसको सोचने देंगे कि बच्चे सोचो क्या है ये क्या नहीं है, बस जितना है बस रट लो। अंडरस्टैंडिंग में वो अपने क्वेश्चन आंसर करेगा, थॉट करेगा, सोचेगा। और रिफ्लेक्टिव में कोई नई सिचुएशन उसको देंगे, हम प्रॉब्लम देंगे तो उसके अकॉर्डिंग वो एक्ट करेगा, ठीक। तो यहां पर मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग कौन है इसके प्रोपोनेंट? हर्बर्ट, हर्बर्ट नाम के व्यक्ति है जिन्होंने इसके बारे में बताया था, ठीक है, मेमोरी लेवल को, ये इसके व्यक्ति है। ये फर्स्ट लेवल है टीचिंग का जिसमें थॉटलेस लेवल माना जाता है, कोई भी थॉट्स मायने नहीं रखते बच्चे के, बच्चा क्या सोचता है कोई फर्क नहीं पड़ता, बस बच्चे को बता दिया कि ये रटना है तो रटो। बिगिनर्स के लिए, छोटा बच्चा मान लो या बिगिनर मान लो 40 साल का व्यक्ति है, वो पहली बार एबीसी पढ़ेगा तो वो बिगिनर है, छोटा बच्चा ही माना जाएगा एजुकेशन में, तो एमएलटी लेवल पर उसको लर्न करना पड़ेगा सबसे पहले। इस लेवल में मेंटल एबिलिटी, ठीक है, से संबंधित है, ये मेमोरी से संबंधित है, मेमोरी में चीजें डाली जाती होती है। इसमें लोवेस्ट लेवल इनको बोला जाता है क्योंकि ये सबसे नीचे का लेवल है, सबसे नीचे का। इसमें आपका एटीट्यूड आदि डेवलप नहीं होगा, बस आपको रटना है, जो चीजें जैसी है वैसी वैसी याद कर। मेमोरी लेवल का संबंध किससे है? ओनली एंड ओनली क्रैमिंग से, रट्टाफिकेशन से है, ठीक है, रट लो। ये, ये जो मेमोरी लेवल है ये क्या है? यहां पर किसने कहा? टीचर ने कहा कि बेटा संडे मंडे की स्पेलिंग ये है और ये याद रखो। Student as it is follow करेगा, स्टूडेंट फॉलो करता है जो टीचर ने कहा, और टीचर डिक्टेट करता है, डिक्टेटर की भूमिका में, डिक्टेटर डिक्टेट कि मैंने ये कहा है कि लिखो, जैसे हमें टीचर लोग लिखवाते थे ना, गाय का ऐसे लिखवाते, गाय के चार पैर है, गाय के दो सींग है, एक पूंछ है। तो जितनी बातें टीचर बताते थे ना, बस वही बातें हमें याद रखते थे हम, दस लाइनें, और उसी क्रम में याद रखते थे, सिस्टमेटिक याद रखते थे, है ना। याद होगा आप लोगों को बचपन में माय फ्रेंड आदि ऐसे ऐसे आते थे हमारी, द काउ ऐसे होता था। तो जैसे टीचर ने बताया वैसे याद रखना है। और लगभग कोशिश भी होती थी कि टीचर ने जो लाइन पहले बताई वो लाइन पहले याद रखेंगे, बाद में बताई वो बाद में, सिस्टमेटिक क्रमशः। तो यहाँ पर आप क्रम आदि को फॉलो करते हैं, डिक्टेटर होता है टीचर एक तरह से, जैसा टीचर ने कहा बस वैसा ही, ऊपर नीचे बिल्कुल नहीं करना, हमें कुछ नहीं करना, चाहे दूसरा तरीका ठीक हो फिर भी हमें टीचर की बात को मानना है। तो ये होता है मेमोरी लेवल, ठीक है। तो यहाँ पर स्टूडेंट जो होता है दूसरे नंबर पर आता है, टीचर पहले नंबर पर होता है, टीचर पहले बोलेगा जो भी कहेगा वो, ठीक है। सेम स्टूडेंट को डिट्टो कॉपी फॉलो करना है, ठीक है। The role of teacher is primary, teacher का रोल प्राइमरी है, स्टूडेंट सेकेंडरी होता होता है। स्टडी मटेरियल टीचर पहले से ही डिजाइन कर रखा है, टीचर ने सोच रखा है कि आज मुझे बच्चों को क्या पढ़ाना है, A B C D E F, ठीक है, तो यही पढ़े जाएंगे। अब बच्चा आके कह दे सर मुझे तो आज गिनती सीखने का मन है, मुझे सर आज है ना आप, अ, अनार बता दो, ऐसा नहीं चलेगा, बच्चे के अकॉर्डिंग नहीं, टीचर ने जो कहा वही, यानी टीचर ने पहले से स्टडी मटेरियल प्री प्लान किया होता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है पहले से ऑलरेडी, ठीक है। आज जैसे अभी अगर हम बात करें थोड़ा सा समझने के लिए, साक्षी कटारिया मैम आप मुझे कहें कि सर मुझे ना टीचिंग के लेवल नहीं, मुझे बता दो इवेल्युएशन बता दो पहले, इवेल्युएशन क्या चीज है, ठीक है। तो मैं पहले क्या आप पूछेंगे तो मैं बताऊंगा, मैं कहूं नहीं ये बाद की चीजें है, पहले आपके बेसिक क्लियर होना चाहिए, लेवल्स क्लियर होना चाहिए, ठीक है, लेवल्स आपके क्लियर होना चाहिए, क्योंकि और इसके लिए मैंने पहले से पीपीटी तैयार कर रखी है आपके लिए, पहले से प्री प्लान्ड है, क्योंकि आप स्टार्टर हैं, इसमें बिगिनर हैं, जो बच्चा बिगिनर है उसके लिए मेमोरी लेवल टीचिंग ही चल रही है अपनी। जिस बच्चे को बहुत सारी चीजें पहले से पता है तो वो अंडरस्टैंडिंग चल रहा है, और जिसको सब कुछ ही पता है, जो एक अच्छा टीचर है जिसने बुक लिखी है, उसके लिए एजुकेशन रिफ्लेक्टिव लेवल में वो मुझे चार बातें एक्स्ट्रा बता सकता है अभी इसी टाइम, है ना, ऐसे। ओके, मेमोरी लेवल टीचिंग में अब स्टडी मटेरियल जो है सीक्वेंस में अरेंज किया जाता है बच्चे के लिए, ए के बाद में बी, बी के बाद में सी, डी, ई, एफ, ऐसे। इवेल्युएशन जो होगा बच्चे से पूछ सकते हैं आप, वन टू थ्री सुनाओ, ए बी सी सुनाओ, या लिखवा सकते हैं, रिटर्न में हो सकता है, ठीक है। इसमें इस टीचिंग में परसेप्शन की कमी होती है, मतलब बच्चे को जो है ना आप कुछ नया नहीं सिखाते हैं, बस जो पहले से एग्जिस्ट है ना वहीं तक सीमित रखते हैं, उसकी लिमिट को पार नहीं लेकर जाते आप, है ना, उसके थॉट्स को इंक्रीज नहीं करते हैं। और ये केवल और केवल कॉग्निशन से संबंधित है, मतलब याद करने से संबंधित है, नॉलेज से संबंधित है, रटना, ठीक है, कि आपको जो नॉलेज दी है, फैक्ट्स दिए हैं, उनको रटना है, फैक्ट्स से संबंधित, ओके, उसी से संबंधित है।
अब इसके फायदे क्या है, इसका फायदा क्या क्या होगा, देखो एक तो ये लोअर क्लासेस के लिए फायदेमंद है, जो बच्चे शुरुआत में आते हैं ना उनको एज इट इज कह दो रटो, Yoga sutra समझने आया हूं सर मुझे Yoga sutra समझा दो पढ़ा दो, तो पहले एक क्वेश्चन दे दिया टीचर ने, इसको रटो, सात दिन आपके पास में Yoga sutra रट लो, जिसने रट लिया उसको समझा देंगे, नहीं रटा तो नहीं समझाएंगे, ठीक है। तो लोअर क्लासेस यानी बिगिनर्स के लिए स्टार्ट सही हो जाता है, बिगिनर के लिए, ठीक है, ओके। दूसरा इसमें क्या होती है, मेमोरी डेवलपमेंट होती है, रोट मेमोरी, ठीक है, छोटे बच्चों के लिए बेस्ट है क्योंकि बच्चों में रोट मेमोरी होती है, रट्टाफिकेशन वाली मेमोरी बेस्ट होती है, ठीक है, जल्दी रटते होते हैं वो बिना कोई क्वेश्चंस के। यहाँ पर टीचर का रोल इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि टीचर ही है जो डिसाइड करेगा कि बच्चे को क्या कंटेंट देना है, कैसे पढ़ाना है, कैसे नहीं, ठीक है। तो टीचर के पास में फ्री चॉइस होती होती है कि वो किस सब्जेक्ट को चुनेगा, कैसे प्लान करेगा, कैसे प्रेजेंट करेगा, टीचर के पास पूरा अधिकार होता है मेमोरी लेवल में। नॉलेज जो भी होती होती है इसमें जो अक्वायर की जाएगी वो ऐसी नॉलेज होगी जो भविष्य में जाके काम आएगी। आज Yoga sutra आप रट लीजिए, ठीक है, 195, कल को आपको हम समझा देंगे, तो फ्यूचर में आपको समझ में आ जाएगा। आज आप रट लीजिए, आज A B C N R one two three रट लीजिए, कल को आप जोड़ गुना भाग डिवीजन आदि मल्टीप्लाई आदि करना सीख जाएंगे, ठीक है। तो जो नॉलेज एमएलटी लेवल पर यूज होगी, समझ में आएगी आपको, याद करेंगे, वो यूएलटी में आपके काम आएगी, आरएलटी में काम आएगी, ठीक है, आरएलटी में काम आएगी, ओके। तो memory level of teaching form a basis for future when students thinking and intelligence is needed. जब स्टूडेंट्स की थिंकिंग और इंटेलिजेंस की जरूरत होगी तब ये नॉलेज काम आएगी, ठीक है। यहां वाली नॉलेज। मेमोरी लेवल के बाद में कौन सा लेवल आता है, ULT, understanding level of teaching आएगा। तो यूएलटी के लिए बेस्ट होगा। एमएलटी पहले आ गया तो उसके बाद में यूएलटी आना है, तो यूएलटी लेने से पहले आप एमएलटी आपका क्रॉस किया होना चाहिए, ये वाला स्टेप पहले, ये इसके फायदे हो गए। अब कमी क्या बता सकते हैं, डीमेरिट्स। सर एक तो ना इसमें स्टूडेंट को वही चीजें जो ऑलरेडी एग्जिस्ट थी वही हमने बताया, कुछ नया तो दिया ही नहीं, कुछ सोच को उसको बढ़ाया नहीं, बस रट्टाफिकेशन करवा दिया, कुछ भी समाज को नया नहीं दिया, जितना था उसका उतना ही कर दिया। ये तो ऐसे ही हो गया जैसे आपको ये कहा जाए कि योग में आज तक क्या हुआ है, आज तक, ठीक है, वही दोहरा दिया आपने, दोहराया, ठीक है, कुछ नया नहीं दिया, नवीनता नहीं है, ठीक है, नवीनता नहीं होगी। तो जब पीएचडी आदि आप करते हैं तो आपको पीएचडी में ये नहीं कहा जाता कि पुराने टेक्स्ट में क्या लिखा है वही बता दो, ऐसा नहीं होता, कॉपी पेस्ट नहीं होता। आपको कहा जाता है कि समाज के लिए कुछ नया क्या दिया आपका, नयापन क्या है आपकी स्टडी में, ये क्वेश्चन होता है आपसे, ठीक है, जो पहले नहीं हुआ ऐसा नया कुछ दीजिए। पीएचडी का मतलब ये होता है नया कुछ देना, अपनी सोच को मिला करके उसमें पुराने वाली चीजों में, ठीक है। तो कमी इसकी क्या है कि इसमें नयापन नहीं होता, जो पहले से होता है वही रखता था, इसलिए टीचर जो है ना स्टूडेंट को रट्टा फिक्सेशन करवाता है और इससे लर्नर जो है उसकी एबिलिटीज जो है बढ़ ही नहीं पाती ज्यादा, ठीक है। तो this does not help in the development of learners ability, learner की एबिलिटी नहीं बढ़ती है इसमें।
As student at this level learns by rote, rotification से समझता है, नॉलेज जो है वो ऑलरेडी जो चीजें होती है उन्हीं से सीखता है। Does not prove beneficial in real life situation. Knowledge जो मिलती है इसमें रट्टाफिकेशन से, वो रियल लाइफ में कोई काम की हो ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। जैसे किसी को हमने बचपन में सीखा था ए प्लस बी स्क्वायर, इसका क्या मीनिंग होता है, साइन थीटा कोस थीटा सीखा था, रियल लाइफ में उसका आज मीनिंग निकल रहा है क्या अभी? क्योंकि हमने केवल रट्टाफिकेशन की थी और जिस दिन दसवीं हुई, टेंथ क्लास में जरूरत थी या ट्वेल्थ में थी, बात खत्म, उसके बाद में हमें कोई जरूरत नहीं पड़ी, ठीक है। अगर उसको हम अंडरस्टैंड करते अच्छे से, फिर कभी यूज करते, आर्किटेक्चर बनते आदि कहीं, तो हमें उसकी जरूरत पड़ सकती थी, आप प्रोफेसर बनते, अदरवाइज हमें कोई जरूरत नहीं है। रियल लाइफ में जरूरी नहीं कि उसको यूज किया जाए, ठीक है। इससे बच्चे का टैलेंट भी डेवलप नहीं होता, क्योंकि बच्चे ने केवल रट्टाफिकेशन किया है। आप सारे योगासनों को रट ले तो क्या आपको योगासन करने आ जाएंगे? नहीं सर, टैलेंट डेवलप नहीं होता इससे, ठीक है। Learners are kept in strict discipline, क्योंकि बच्चा छोटा है स्मॉल क्लासेस में तो उसको धक्के से स्ट्रिक्टली डिसिप्लिन में रखा जाता है, क्रैमिंग करवाई जाती है, रट्टाफिकेशन करवाया जाता है बच्चे को। और इस टाइम इंटेलिजेंस की कोई आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि बुद्धि कितनी भी आपके पास कोई फर्क नहीं पड़ता है, बस आपको जो जितना काम का है वही करना है आपको, ठीक है। तो intelligence does not have any importance in this type of teaching, ठीक है। It also lacks motivation, इसमें मोटिवेशन की कमी आती है, बच्चा बार बार एक ही एक चीज रटे जा रहा है, ठीक है, तो फिर वो परेशान हो जाता है। जैसे आज हमें संस्कृत सीखनी है और आपको संस्कृत में एक दो लाइनें ऐसे है ना, मम नाम है जो भी है, राम है, ठीक है, तो यही ये चीज पचास बार बोलने को कहा जाए तो आप बोर हो जाएंगे, मोटिवेशन नहीं होगा ना, तो मोटिवेशन की कमी आ जाती है इसमें, ये कमी है। एमएलटी, एमएलटी क्लियर हुआ। उसके बाद में आता है ULT, understanding level of teaching, समझ वाली। ये एमएलटी इसके लिए जरूरी है, होनी चाहिए। जैसे आपको अगर कोई कथन बोलना है या लिखना है तो उसके लिए ए एन आर आदि और आपको आने चाहिए, एबीसी आनी चाहिए, सिंपल। तो इसको कौन है देने वाले? मॉरिसन जो है इसको देने वाले हैं, मॉरिसन, ठीक है, मॉरिसन मेन है इसके। अंडरस्टैंडिंग लेवल का मतलब है कि कोई चीज को आप ग्रेस्प करते, समझते हैं, मीनिंग निकालते हैं उसका, ठीक, कॉम्प्रीहेंड करते हैं आइडिया को, ठीक है, समझते हैं, तो उसको आप क्या बोलते हैं? अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग बोलते हैं, अंडरस्टैंड, ठीक है, समझना। Okay, it is insight plus memory. क्या नाम दिया? इनसाइट प्लस, कि आपने मेमोरी ले ली है सारी सारी, याद कर लिया और उसको आपने यूज किया है अपने लिए, ठीक है, समझा है उसको, यूज किया जहां पर जरूरत थी, insight plus memory. As it goes much beyond just memorising of facts. Facts को जस्ट मेमोराइज करने से भी आगे की बात है कि आपने फैक्ट तो रट ही लिया है और उनका प्रयोग भी करना है। जैसे आपने एक एक चीज पढ़ ली कि भारत के कितने राज्य हैं, कितने है ना स्टेट हैं, कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, कौन सा किस साइड में है। तो अब आपसे ये पूछा जाता है कि बताओ जी पानी है ना, किस स्टेट के पास में लगता है या नहीं लगता है, ठीक है, ऐसे कुछ स्टेट के नाम पूछे तो आपने जितने भी जो राज्यों के नाम याद किए उनमें से आप यूज करके, आपने सारे राज्यों का यूज किया, याद किया, और उनको यूज करके चार पाँच स्टेट का आप नाम दे सकते हो, ठीक है, वो आपने अंडरस्टैंड कर लिया इसलिए आप बता सकते हो ना, चीजें तो फैक्ट याद थे उसी को मेमोराइज किया है फैक्ट्स को, उसी को आप यूज करके कुछ नया देते हैं, ठीक है, insight plus memory. It focus on mastery of the subject, आपको मास्टरी हासिल करवाती है इस सब्जेक्ट पर, कि उस सब्जेक्ट के बारे में आपको पूरा अच्छे से पता है, डेप्थ में पता है, मास्टरी हासिल करवाती है। The teacher at the understanding level is of a higher quality than memory level. Memory level वाला जो टीचर था वो बेसिक था बिल्कुल ही, उसको बच्चे को रटवाना था, कुछ नया नहीं देना था, अपनी सोच नहीं डेवलप करनी थी बच्चे की, ठीक है, ना ही अपनी सोच से कुछ नया देना था, जो बुक में था वही रटवाया। अंडरस्टैंडिंग में अब बच्चा जो है टीचर से क्वेश्चन पूछेगा अलग-अलग, ठीक है, तो उन क्वेश्चंस का बुक में आंसर हो भी सकता है नहीं भी, फिर भी टीचर को उत्तर देना पड़ेगा, तो हायर क्वालिटी का टीचर चाहिए यहाँ पर यूएलटी में, ठीक है, ओके। इसमें आप it is more thoughtful and useful from the view point of mental abilities, ये ज्यादा थॉटफुल है, है ना, बच्चा इसमें ज्यादा अच्छे से सोच पाता है, समझ पाता है और ज्यादा यूजफुल है, किसके हिसाब से, एमएलटी के हिसाब से, ठीक है, एमएलटी के हिसाब से। यूएलटी में टीचर और स्टूडेंट अच्छे से डिस्कशन करेंगे, डिस्कशन करेंगे ना, पूछेंगे सर मुझे ये बात समझ में नहीं आई, ऐसा क्यों कहा गया, वैसा क्यों कहा गया, सारी चीजें डिस्कस होंगी, ठीक है। तो और टीचर फिर उसको एक्सप्लेन करेगा, रीजन देगा कि ये चीज क्यों है। The teacher explain the student about the relationship between fact and principle, ठीक है, कोई फैक्ट है, कोई कथन है, उसके बारे में बताएगा। जैसे ये कहा जाए कि एक कथन बोला जाए, आपको देशों के नाम याद कर लिए आपने, ठीक है, एक कंट्री है, ठीक है, देश के नाम याद किए, ठीक है। अब ये बताओ कौन से लेवल की क्रॉस किया आपने, कौन सा लेवल है ये, लक्ष्मी पटेल मैम, गायत्री शर्मा जी, लेवल बताओ इसका नाम, लेवल, देशों के नाम याद कर लिए, एमएलटी, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन, दूसरा केवल क्या किया आपने, देशों के नाम याद किए। आपको कहा जाए कि इसमें से देश कुछ गरीब हैं कुछ अमीर हैं, अमीर देश कौन से हैं, ठीक है, आप कुछ नाम दे दोगे, अमीर देशों की खासियत क्या है, ठीक है, खासियत तो मिलेगी क्योंकि वो लगभग लगभग कहां मिलेंगे, समुद्र किनारे मिलेंगे, समुद्री तट लगता होगा उनके आसपास, ठीक है, कोस्टल रीजन, ठीक है, लगेगा, ठीक है, डेफिनेटली होगा ना, ठीक है। अब ये कहां से समझ में आई, आपने देशों के नाम याद किए, उनको पैटर्न समझा, उसमें से सारी चीजें निकाल करके क्यों है सर समुद्री तट का क्या करना है। अब बच्चे ने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, ठीक है, टीचर ने आंसर दिया कि अमीर देश वो होगा जिसके कोस्टल रीजन होगा। टीचर फिर बच्चा पूछे सर ऐसा क्यों? क्योंकि जितना भी सामान आया जाता है ले जाया जाता है, आयात निर्यात, कोई देश कोई सेल करता है या परचेज करता है, तो उसके लिए या तो वो हवाई जहाज से कर सकता है या रोड से। रोड ट्रांसपोर्टेशन एक देश से दूसरे देश में कॉस्टली पड़ता है, हवाई जहाज वाला भी कॉस्टली पड़ता है, पानी वाला सबसे सस्ता रहता है, ठीक है, और पानी से ज्यादा से ज्यादा होगा। अगर दूसरे देश को भी मंगवाना है ना, तो जिस देश के पास में मान लो बंदरगाह है, कोस्टल रीजन है, समुद्री एरिया है, उस देश को कहेगा कि मेरा सामान मंगवा लो और तुम्हारे देश से फिर मैं मेरे को भेज देना, ऐसा होगा, ठीक है। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि उस देश की कमाई कमाई हो जाती है, पैसा आता है खूब सारा। ये क्या हमने दिया, एक्सप्लेनेशन दी, एक फैक्ट दे दिया कि वो देश अमीर होते हैं जिनके समुद्री तट होते हैं, ये फैक्ट हो गया। क्यों होता है उसको एक्सप्लेन कर दिया, स्टूडेंट को समझ में आया, डिस्कशन हुआ, स्टूडेंट का इंटरेक्शन हुआ। यहाँ पर बच्चे ने क्या किया, अंडरस्टैंड किया, अंडरस्टैंड किया तो इसी का नाम क्या है, understanding level of teaching. Understand करने से पहले बच्चे को एक लॉजिक, उसको एमएलटी करवा रखा है हमने, एमएलटी जरूरी था इसके लिए, ठीक है, मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग जरूरी था। तो यही बात यहां पर कह रखी है कि सर यहां पर है ना, टीचर क्या करता है, एक्सप्लेन करता है स्टूडेंट को रिलेशंस को, जो फैक्ट उसको याद थे पहले के एमएलटी लेवल में, उनको जो आइडियाज है, जो प्रिंसिपल्स है, सिद्धांत है, उनको मैनेज जोड़ के बताता है, रिलेशन बनाता है कि किसका क्या रीजन है, ठीक है, और किस चीज को कैसे अप्लाई कर सकता है कोई प्रिंसिपल को। MLT is very necessary for, है ना, यूएलटी, यानी यूएलटी में आप आना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कोई चीज को, तो पहले उस चीज के बारे में थोड़ा सा फैक्ट्स पता होना चाहिए आप, तो अच्छे से समझेंगे, नहीं तो फिर समझ नहीं पाएंगे। It provides opportunity to the students to develop the intellectual behaviour, है ना, बौद्धिक क्षमता को बढ़ावा दिया जाता है इसमें। The teacher and students both have active role in this level. Teacher और स्टूडेंट का दोनों का इसमें एक्टिव रोल होता है, ठीक है, यानी टीचर भी बोल रहा है, स्टूडेंट भी बोल रहा है, स्टूडेंट ने भी क्वेश्चन किया, टीचर ने भी क्वेश्चन किया, ठीक है, और आपस में क्वेश्चनिंग आंसरिंग हो रही है, दोनों आंसर भी दे सकते हैं, दोनों क्वेश्चन भी दे सकते हैं, डिस्कशन हो रहा है, दोनों एक्टिव है, ठीक है। तो यूएलटी में हमारा स्टूडेंट एक्टिव हो गया, अब निष्क्रिय नहीं रहा। जहां पर भी ध्यान रखना, इनएक्टिव होगा जो व्यक्ति, इनएक्टिव होगा, इनएक्टिव वो कमजोर हो जाएगा, कमजोर। जैसे एमएलटी में हम देखें तो इनएक्टिव कौन है, स्टूडेंट इनएक्टिव है, तो वहां पर जो है ज्यादा मोटिवेट नहीं रहता, इसलिए उसको हम कमजोर मानते हैं, एमएलटी लेवल को कमजोर लेवल मानते हैं कि लर्निंग अच्छे से नहीं हो रही, वहां पर रट्टाफिकेशन चल रहा है, वो कोई लर्निंग तो नहीं है, ठीक है। लर्निंग बेस्ट तब मानी जाएगी जब वो एक्टिव हो जाए। एक्टिव लर्निंग हमेशा ज्यादा सक्सेसफुल मानी जाती है, सक्सेसफुली, क्योंकि उसमें बच्चा खुद एक्टिव होकर के सीखता है, खुद के क्वेश्चन होते हैं। तो इसमें इवेल्युएशन सिस्टम जो होगा वो हो सकता है ऐसे टाइप का हो या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हो सकते हैं, ऐसे भी लिए जा सकते हैं या ऑब्जेक्टिव भी हो सकते हैं, दोनों हो सकते हैं, ठीक है। ऐसे के रूप में आपसे सब्जेक्टिवली क्वेश्चन हो सकता है, ऑब्जेक्टिव में जो हमारा NET JRF में क्वेश्चन पेपर आता है वैसा हो सकता है, ठीक है। फायदे क्या है यूएलटी के? यूएलटी का एक फायदा सर ये है कि इसमें स्टूडेंट की थिंकिंग कैपेबिलिटी बढ़ती है, वो क्वेश्चन आंसर करता है, उसको आंसर मिलते हैं उसके, फिर वो नए क्वेश्चन पैदा करते हैं, फिर आंसर मिलते हैं, तो थिंकिंग कैपेबिलिटी बढ़ती है स्टूडेंट की, ठीक है। इस लेवल पर जो नॉलेज मिलती है बच्चे को, ठीक है, वो जो है आरएलटी लेवल के लिए बढ़िया है, आगे आने वाले लेवल के लिए बढ़िया है सर, अच्छी भूमिका निभाती है। टीचर यहाँ पर सब्जेक्ट मैटर बच्चे को दिखाता है, ऑर्गेनाइज करता है, सीक्वेंशियल मैनर में देता है, और फिर स्टूडेंट जो है, ठीक है, नई नॉलेज को एक्वायर करता है, ठीक है, इस लेवल में, और पीछे वाली जो नॉलेज उसने ले, ले रखी है उससे वो जोड़ता जाता है। जैसे मैंने अभी सारी बातें आपसे बताई, तो पीछे वाली जो बातें थी उसको जोड़ करके ही बताया, जोड़ता रहता है अपने आप। Student do not learn by cramming, यहाँ पर रट्टाफिकेशन नहीं होता है, रट्टाफिकेशन एमएलटी का काम है, मेमोरी, यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग का काम है। लर्न बाय अंडरस्टैंडिंग, यहाँ पर अंडरस्टैंड करता है, कॉम्प्रिहेंड करता है, समझता है, है ना, अपनी बुद्धि में हर चीज को। Information and facts their use and purpose, और उनका यूज और पर्पस क्या है उसको समझता है वो, क्या यूज है। Merit of understanding level of teaching, understanding level of teaching, ठीक है, इसके फायदे क्या हैं? इसके फायदों की बात करें तो understanding level teaching enable student to have complete command over subject. इसमें स्टूडेंट जो है सब्जेक्ट को पूरा कंप्लीटली समझता है, अच्छे से कोशिश करता है। Understanding level role of the teacher is more active, teacher का रोल यहां पर क्या हो जाता है, ज्यादा एक्टिव हो जाता है टीचर एक्टिव, क्योंकि टीचर को ज्यादा काम करना पड़ेगा यहां पर स्टूडेंट के लिए। ऐसा नहीं कि जो किताब में लिखा है बेटा वही पढ़ लो जाओ, है ना, बस किताब में लिखा है, ऐसा नहीं। बताओ सर ऐसा किताब में गलत भी लिखा हो सकता है, आप बताओ क्या है, टीचर से पूछा है। और स्टूडेंट अभी भी हमारा किस पर डिपेंड है, टीचर पर ही डिपेंडेंट है, यानी टीचर ही जो बताएगा वही अभी भी अभी भी प्राथमिक है, टीचर ही प्राइमरी है यहाँ पर, स्टूडेंट सेकेंडरी है, परंतु एक्टिव दोनों हो चुके हैं, ठीक, एक्टिव दोनों हो चुके हैं, दोनों एक्टिव दोनों है। देखो यहां पर दो बात समझना Lakshmi Patel ma'am, teacher student दोनों एक्टिव हैं, बट बात किसकी मानी जाएगी यहां पर, बात किसकी मानी जाएगी? आप सेवेंथ एट्थ क्लास में हो, नाइन्थ टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, आपको भी बहुत सारी चीजें आ गई जीवन में, सब रट लिया, एमएलटी क्रॉस कर गए, टीचर को भी बहुत सारी चीजें आ गई, आप भी गूगल करके कुछ आ सकते हो, टीचर भी कुछ करके आ सकता है, बट फिर भी टीचर जो कहेगा वही बात सत्य होगी, उसी की बात तो माननी पड़ेगी ना। टीचर प्राथमिक है, सुपीरियर है अभी भी यहां पर सुपीरियर, और ये स्टूडेंट जो है सेकेंडरी है, ठीक है, टीचर पर अभी भी डिपेंडेंट है, टीचर से ही तो सीख रहे हैं आप, ठीक है, टीचर अभी भी प्राइमरी है। ओके, पीएचडी में आकर के टीचर की हर बात सही हो ऐसा जरूरी नहीं, टीचर पहले ही कह देगा बेटा मुझे नहीं पता, जाके वहां सर्च करके बताऊंगा, या फिर खुद सर्च करके आना और मुझे भी बता देना, ठीक है। वहां पर बच्चा स्टूडेंट पर डिपेंडेंट नहीं है, इवन की स्टूडेंट टीचर को कुछ नई बातें बता सकता है, नए फैक्ट दे सकता है और कि सर आपको पता है ऐसी भी रिसर्च हुई है एक नई, ये चीजें समझ रहे हो। ओके, Understanding level teaching enable student to have complete command over subject, completely command. इसमें टीचर ज्यादा एक्टिव है और स्टूडेंट सेकेंडरी लेवल पर है, ठीक। नो क्रैमिंग इज एनकरेज, कोई भी प्रकार की रट्टाफिकेशन यहां पर नहीं चलती है, रट्टाफिकेशन पर जोर नहीं दिया जाता है, ठीक। डीमेरिट कमी क्या है सर इसमें है ना, ये कमी मान लो या इसकी बेस्ट मान लो, teacher teaching at this level is subject centred, subject पर फोकस होता है कि आपको सब समझ में आ जाए। जैसे मैं अभी ये सारा का सारा चल रहा हूं, आपको लाइन टू लाइन रटवाई तो नहीं एक भी, R M L T U L T आदि की रटवाई नहीं। आपको क्या किया है, आपने कुछ चीजें पढ़ ली, एबीसी आपने रटी हुई है, उसके बेस पर आपको अंडरस्टैंड करवाया, मैंने समझाया है। कुछ क्वेश्चन आपने पूछे तो मैंने उसका आंसर दिया है, रीजन दिया है, एक्सप्लेन किया है, जोड़ा है, है ना, नाम से कैसे कैसे जुड़े, तो अंडरस्टैंडिंग लेवल हमारा हुआ। तो इसमें हम केवल और केवल कुछ एक्स्ट्रा बातें नहीं सीख रहे, बस ये जो कंटेंट है ना हमारा लेवल ऑफ टीचिंग, इसी के बारे में बात कर रहे हैं। यानी हम सब्जेक्ट के इर्द गिर्द ही घूम रहे हैं, कुछ नया जीवन में क्या होना है, है ना, इस क्लास के बाद में खाना मिलेगा या नहीं मिलेगा, कपड़े कौन से पहनने हैं, है ना, मुझे जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी अभी, ठीक है, अर्निंग होगी या नहीं, उसका कोई उत्तर नहीं है अपने पास। बस जो सब्जेक्ट है उसी के पास चल रहे हैं हम, उसी से रिलेटेड बात कर रहे हैं। तो ये सब्जेक्ट सब्जेक्ट तक सेंटर्ड है सर, केवल सब्जेक्ट पर फोकस है, ये इसकी कम, कमी है। स्टूडेंट, क्या स्टूडेंट रियल में, ठीक है, इन चीजों को यूज कर पाएगा भविष्य में, कोई काम की है ये चीजें, मतलब नहीं, बस केवल और केवल sine theta A plus B square ये रट रहा है बच्चा, उन्हीं का मतलब समझ रहा है, जीवन में क्या उसकी वास्तविकता में यूज होगी या नहीं होगी उसका कोई लेन देन नहीं है, केवल सब्जेक्ट सेंटर्ड। और ये जो है सब्जेक्ट पर मास्टरी हासिल करता है, ठीक है, तो इसीलिए इसमें टीचर के अंदर भी सर ज्यादा कैपेसिटी होनी चाहिए, टीचर टीचिंग, ठीक है, मास्टरी होनी चाहिए टीचर के पास में भी, टीचर के पास भी कंट्रोल होना चाहिए पूरा पूरा, ठीक है। तो ये कहता है कि सब्जेक्ट को पूरा डेप्थ में अच्छे से समझो, इसका फोकस ये रहता है यूएलटी का, तो टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है इस हिसाब से ये, ठीक है। तो मास्टरी पर फोकस डालता है, ऊपर ऊपर की बात नहीं करता, मास्टरी पर डेप्थ में समझो एक एक चीज को। तो ये इसकी कमी लगा लो या खासियत लगा लो, दोनों में काउंट हो जाती है, तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। आगे हमारा दोनों में अंतर देखें यूएलटी और एमएलटी में, तो एमएलटी में हर्बर्ट है, यूएलटी में मॉरिसन है। एमएलटी में टीचर सेंटर्ड था, यूएलटी में सब्जेक्ट सेंटर्ड है। एमएलटी टीचर एक्टिव था, यूएलटी में दोनों एक्टिव हैं, बट टीचर ज्यादा एक्टिव है, प्राथमिक टीचर है। एमएलटी में फोकस हमारा क्रैमिंग पर होता है, यूएलटी में हम थिंकिंग डेवलप करते हैं, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं। एमएलटी बिल्कुल ही विचारहीन है, थॉटलेस है, यूएलटी थॉटफुल है। ये दोनों के मेजर अंतर हो गए। आगे की बात हम कल करेंगे। So thank you to all, धन्यवाद आप सभी का, थैंक यू सो मच।